Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं चैप्टर नंबर फाइव का नेक्स्ट लेक्चर, लेक्चर नंबर फोर, जिसमें आज हम पढ़ेंगे astringents के बारे में। क्या होता है ये astringents, है ना। इसके अंदर तीन हमारे पास हर्ब, हर्ब्स हैं जिनको हम लोग समझेंगे। तो सबसे पहले समझते हैं कि astringents क्या होता है। Astringents को कुछ लड़कियां जानती होंगी, यूज करती होंगी, थोड़ा सा मेकअप का सामान है, बट एज ए मेडिसिन भी इस्तेमाल होता है। मेकअप का सामान क्यों है उसको भी समझेंगे, क्यों ऐसे मेकअप में ये इस्तेमाल होता है। आओ तो समझने की कोशिश करते हैं कि एस्ट्रिंजेंट क्या होते हैं। तो क्या कह रहा है ये astringents के बारे में। Astringents any of the group of substance, किसी भी सब्सटेंस का group that cause the contraction. क्या करे? कॉन्ट्रैक्शन का मतलब सिकुड़न और श्रिंकेज, कॉन्ट्रैक्ट करे या सिकोड़ दे ऑफ टिश्यूज। अब देखो टिश्यू का सिकुड़ना, कोई भी मेडिसिन जो टिश्यू को श्रिंक करने में हेल्प करेगी या उसको श्रिंक करवाएगी, उसको सिंपली हम लोग क्या करते हैं, <clears throat> astringent कहते हैं। दैट ड्राई अप सिक्रेशन, इससे क्या होगा, जो टिश्यू अपने अंदर से सिक्रेशन कर रहा होगा, जो सिक्रीट कर रहा होगा, वो क्या हो जाएगा, सूख जाएगा। ठीक है, इसका बेनिफिट कब मिलता है जनरली, जब हम लोग, जो मैं बता रहा था अभी कि फीमेल्स में जनरली क्या होता है, चेहरे को क्लीन करने के लिए, है ना, और आफ्टर मेकअप, मेकअप जब हो जाता है बहुत ज्यादा, उसके बाद जब मेकअप को उतारते हैं तो उसमें इसका बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है। Okay, astringents are usually classified into three groups according to their mode of action. तीन तरीके से काम करता है, ठीक है ना। पहला क्या बताया मैंने, सब्सटेंस that cause contraction, ठीक है, इससे होगा क्या, आओ समझते हैं। तो तीन तरीके से काम करेगा ये, और उसी के हिसाब से हमने क्या कर दिया, इसको डिवाइड कर दिया। पहला, the first kind of classification is based on the property of those that narrow the blood vessel, यानी कि पहली लाइन को बहुत सिंपली लिख सकता है, लिख सकते हो। इन फर्स्ट केस ये क्या करते हैं, नैरो करते हैं, यानी कि पतला कर देंगे, कोई जो ब्लड का वेसल है, पाइप है, उसको सिकोड़ के पतला कर देंगे, ठीक है। एंड डिक्रीज और लिमिट द ब्लड सप्लाई, इससे क्या होगी, ब्लड की सप्लाई क्या हो जाएगी, लिमिटेड हो जाएगी, ब्लड वहां पर उस हिस्से में उतना नहीं पहुंचेगा जितना कि पहुंचना चाहिए, है ना, सिकुड़न सिकोड़ देगा उसको। Example of such astringents are epinephrine and cocaine. ये तो हमारे ड्रग के नाम आ गए जो ये काम करते हैं, लेकिन अभी हम उसको समझेंगे कि ये जो हर्ब्स हम पढ़ेंगे उसमें ये किस तरह से काम करेंगे, ठीक है ना। तो पहला काम ये कैसे करते हैं, जो हमारी ब्लड वेसल्स हैं उसको क्या कर देंगे, पतला कर देंगे, ठीक है, जिससे कि हमारी ब्लड की सप्लाई क्या होगी, थोड़ी सी लिमिटेड हो जाएगी, बंद नहीं हो जाएगी, लिमिटेड हो जाएगी। लिमिटेड का मतलब क्या होता है, सप्लाई में कटौती हो जाएगी, सप्लाई में क्या हो जाएगी, कटौती हो जाएगी। Second category is glycerol and alcohol.
और the main ingredient being alcohol, their mode of action is extracting water from the tissue. ये देखो, ये है मेन चीज, है ना, सुखाना, टिश्यू में से पानी को खींच लेना। एस्ट्रिंजेंट ये भी हो सकते हैं, एस्ट्रिंजेंट ये भी हो सकते हैं, ठीक है ना। टिश्यू में से पानी को खींच लेंगे तो टिश्यू क्या होगा, सूख जाएगा, है ना, ड्राई अप होगा। जैसे हमारी स्किन वगैरह होता है, सुखाना होता है, मैंने कहा ना कि स्किन पे लगाते हैं तो मॉइस्चर को पूरा खींचता है, पानी को खींचेगा, ठीक है। एंड थर्ड काइंड, तीसरे में क्या है, based on the action of those that coagulate the superficial tissues, superficial tissues, tissues है ना, उनको क्या करेगा, कोगुलेट कर देगा। कोगुलेट का मतलब हम क्या सकते हैं एक तरह से, जैसे कि खून का थक्का जमना होता है ना ऐसे, तो ये ऊपर के टिश्यूज होते हैं ना, उनको अब ऐसे दिखाई तो नहीं पड़ेगा, लेकिन उसको क्या बहुत माइक्रोस्कोपिक लेवल पे उनको क्या करता है ये कोगुलेट कर देगा, है ना, छोटे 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 क्या बना देगा, थक्के से बना देगा, ठीक। Layer into crust in order to stop the bleeding and stop blood loss. अब उससे होगा क्या, जब वो ऐसे जो स्किन को ऐसे थक्के से बना देगा तो जो छोटे मोटा जो ब्लड के पोर्स होंगे ना, तो वो क्या होते हैं, जो ब्लड के पोर्स होते हैं वो बंद हो जाते हैं, उससे क्या है, ब्लड का निकलना रुक जाता है, ठीक है, okay. Example of such kind of astringents are calamine and alum, है ना। हम लोग दाढ़ी दाढ़ी जो बनाते हैं, फीमेल मेल्स जो दाढ़ी बनाते हैं, ठीक है, बाद में वो क्या रगड़ता है, हल्का हल्का था ना, फिटकरी टाइप की रगड़ देता है वो, तो उससे क्या खून वून निकलना हमारा बंद हो जाता है। क्लियर है, बात समझ में आ रही है, ओके। और मेटेलिक एस्ट्रिंजेंट, ठीक है, तो इनके बारे में हमको डिटेल में नहीं पढ़ना है, ना जानना है। हम जानेंगे किसके बारे में, हम जानेंगे जो हमारे हर्ब्स हैं उनके बारे में जानने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो ये तीन इनका आ, काम करने के तीन तरीके थे, किसके, astringents के, ठीक है। उसके बेस पे हमने इसको क्या कर दिया, कैटेगराइज कर रखा है। आओ एस्ट्रिंजेंट की यूज की बात करें तो मेडिसिनल और इंटरनल यूज दो तरीके से यूज होता है, एक ब्यूटी में, ब्यूटी प्रोडक्ट्स में, और एक मेडिसिनल और इंटरनल यूज, यानी कि ये हमारी बॉडी के अंदर भी डाले जाते हैं, ठीक है। When induced internally, जब ये अंदर भेज जाएंगे बॉडी के, the astringent leads to constriction of the exposed tissue and the mucous membrane. Mucous membrane क्या होती है? म्यूकस मेम्ब्रेन हर उस लेयर को कहते हैं जो हमारे अंदर, जैसे कि हमारा आ, कह सकते हैं नाक के अंदर की जो आ, सबसे ऊपर की लाइनिंग है, ऐसे जो हमारा फूड पाइप जा रहा है, क्या जा रहा है, फूड पाइप, उसके ऊपर की जो कवरिंग है, जो लेयरिंग है, उसको हम म्यूकस मेम्ब्रेन कह सकते हैं। मतलब सीधी सी बात है, हमारी बॉडी के जो इंटरनल ऑर्गन्स हैं उनके ऊपर की कवरिंग, और अगर वो हॉलो है, खोखले खोखले ऑर्गन है, तो उनके अंदर की कवरिंग, उनकी जो कवरिंग रहती है अंदर की, उसको हम लोग क्या कहते हैं, म्यूकस मेम्ब्रेन कहते हैं, क्योंकि वो एक खास तरह का सिक्रेशन म्यूकस क्या करते हैं, सिक्रीट करते हैं, ठीक है।
एक्सपोज टिश्यू मतलब जो टिश्यू, जैसे मान लो अब मैं अपनी उंगली की बात करूं तो ये जो बाहर के टिश्यूज हैं ये एक्सपोज हैं, किसको, सराउंडिंग को, अंदर वाले छुपे हुए हैं। तो हमारी बॉडी के अंदर भी जो एक्सपोज टिश्यू हैं, जो बाहर के एनवायरनमेंट, हमारी बॉडी के अंदर का जो एनवायरनमेंट है उसको बाहर टच कर रहे हैं, उसके लिए वर्ड इस्तेमाल हुआ है एक्सपोज्ड टिश्यूज, ठीक है। So when one is suffering from diarrhoea, किसी को डायरिया हो गया हो, लूज मोशन, सोर थ्रोट, खराशें आ गई हो गले में, पेप्टिक अल्सर, पेट, पेट में अल्सर्स हो, इवन हेमरेजेस, है ना, ब्लड का लॉस होना, the astringent drug can help in reducing blood discharge. वो क्या करेगा, टिश्यू को सुकोड़ेगा, ब्लड वेसल को सुकोड़ेगा, उससे ब्लड का रिसाव, जो ब्लड बह रहा होगा उसको थोड़ा सा कम करेगा। And discharge of blood serum and even undesired mucus secretion, या मान लो म्यूकस, ये जो म्यूकस मेम्ब्रेन है बहुत ज्यादा क्या कर रही है, म्यूकस को सिक्रीट कर रही है, ये सिकुड़ जाएगी। जब सिकुड़ जाएगी तो उतना ज्यादा, जब मतलब इतनी फैली हुई थी, खूब सारा म्यूकस निकल रहा था, सिकुड़ के छोटी हो गई तो उतना ज्यादा म्यूकस नहीं निकलेगा, ठीक है। तो ये हो गया इसका मेडिसिनल यूज। अब ये, अब तुम लोग ये मत सोचने लग जाना कि ये किन किन केस में होता है, कहाँ कहाँ। अब जैसे जनरल जैसे मैं बताऊं, कोई बच्चे ये सोचने लगेंगे अरे ऐसा कहाँ होता है, होता है कुछ बीमारियों में होता है, हम वहां पे उन सबको हम डिस्कस यहाँ पे नहीं कर सकते, उन बीमारी का नाम यहाँ लिखूंगा फिर उसको एक्सप्लेनेशन की जरूरत पड़ जाएगी। तो फिलहाल हमें केवल ये समझना है कि ये चीज होती क्या है, इसके सिक्रेशन से क्या समझना है हमको, ठीक है ना। जैसे हम लोग कह सकते हैं जब, अ, म्यूकस सिक्रेशन से अब भी नहीं समझ में आ रहा तो समझ सकते हैं, जैसे कि जब कोई क्या चला जाता है नाक में, मिट्टी इट्टी चला जाता है तो अपने आप पानी टपकने लगता है, ठीक है, वही म्यूकस सिक्रेशन है। Okay, beauty and skin, beauty and the uses of astringent is very popular in the skin care industry, है ना, जहां पर स्किन केयर इंडस्ट्री मतलब जहां पर जो प्रोडक्ट बनाती है इंडस्ट्रीज, फैक्ट्रीज वगैरह हमारे स्किन के लिए, वहां पर काफी इसका यूज बहुत ज्यादा होता है। वेयर इन, जहां पर it is use to clean after the makeup, clean after the makeup removal steps is done, ठीक है ना। मेकअप जब होता है बहुत ज्यादा, यानी कि हम कह सकते हैं जहां जो लोग आर्टिस्ट लोग होते हैं, कलाकार लोग होते हैं, आ, शूटिंग करने से पहले मेकअप चढ़ाया जाता है बहुत ज्यादा, ठीक है, तो बाद में मेकअप को उतारने में इसका यूज होता है बहुत ज्यादा। And the left over residual chemical and oils are also clean, जो चेहरे पर रह जाता है केमिकल वगैरह या ऑयल रह गया उसको साफ करने में भी काम आता है। जिनका, आ, ऑयली स्किन होती है वो लोग भी इसका यूज करते हैं, ठीक है। The astringent help to cleanse the skin, skin को साफ करने में, टाइटन पोर, जो छेद होते हैं हमारे स्किन में उसको टाइट कर देगा, पतला कर देगा। And elevate the quality of skin, elevate मतलब बढ़ा देगा किसकी, स्किन की क्वालिटी को। तो ठीक है, तो कहीं ना कहीं हम देख सकते हैं यहाँ पर इसके दोनों यूज है, मेडिसिनल यूज भी है और ब्यूटी एंड स्किन यूजेस भी है, ठीक है। तो चलो चलते हैं आगे, देखते हैं क्या है हमारे पास। myrobalan या हरड़, ठीक है ना, कुछ ऐसा होता है, नहीं देखा होगा कुछ लोगों ने, कुछ लोगों ने शायद देखा भी होगा। क्या है ये चीज, आओ समझते हैं। टर्मिनेलिया चेब्यूला, ठीक है ना, कॉमनली नोन एज ब्लैक और चेब्यूलिक myrobalan, ये इसके सिनोनिम भी हो सकते हैं, ठीक है, ये इसके नाम है। It is species of genus Terminalia, इसका जो जीनस है वो क्या है, टर्मिनेलिया है। इट इज नेटिव टू, कहां पाए जाते हैं ये, नेटिव मतलब कुदरती तौर पे कहाँ होते हैं ये, South Asia from India and Nepal, ठीक है ना। तो साउथ साउथ याद ना रहे, सिंपल है, इंडिया नेपाल में पाए जाते हैं, चाइना में भी होता है, ठीक है, and south Sri Lanka, Malaysia and Vietnam, दो चार याद रख सकते हो, ठीक है। ज्योग्राफिकल सोर्स का वैसे मेंशन नहीं है, बट याद रखना चाहो तो याद रख सकते हो। The tannin and anthraquinone constitute make the drug both. इसके अंदर मेनली क्या पाए जाते हैं, देखो टेनिन और एंथ्राक्विनोन पाए जाते हैं। यही वो चीज है जो ड्रग को एस्ट्रिंजेंट प्रॉपर्टी प्रोवाइड करवाते हैं, ठीक है, एंड कैथार्टिक एक्शन, ठीक है, कैथार्टिक भी था अपने कोर्स में, ओके। तो ये एस्ट्रिंजेंट और कैथार्टिक एक्शन भी प्रोवाइड कराते हैं। कैथार्टिक हमारा फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में है, फिर बता दे रहा हूं मैं एक चीज, ठीक है ना, अभी स्टार्ट हुआ है, नोट्स का डिस्क्रिप्शन लिंक में है, ठीक है, और सारे जो फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री के भी जो लेक्चर्स हैं उनके भी नोट्स का डिस्क्रिप्शन लिंक में दे रखा है, ठीक है। <clears throat> बात समझ में आ रही है, क्लियर? आगे चलते हैं, सिनोनिम की बात करें, चेबुलिक myrobalan, हरड़े या हरितकी के नाम से फेमस है ये, क्लियर है। बायोलॉजिकल सोर्स की बात करूं तो dried fruits of Terminalia chebula of family Combretaceae, ठीक है ना, ड्राइड फ्रूट, फ्रूट होता है ये। केमिकल की बात करूं तो हमने दो की डिस्कस कर चुके हैं, एक टेनिन, टेनिन के अंदर बात करें, टेनिन जब हाइड्रोलाइज होता है, यानी कि टेनिन को जब तोड़ोगे तो उसके अंदर से क्या क्या कंपोनेंट निकलते हैं, चेब्यूलिक एसिड और D galloyl glucose, D galloyl glucose, then beta sitosterol, anthraquinone, इसका डिस्कस हम लोग पहले कर रहे थे। टेनिन और एंथ्राक्विनोन यही है जो इसको एस्ट्रिंजेंट प्रॉपर्टी प्रोवाइड करवाते हैं। फिक्स्ड ऑयल, और फिक्स्ड ऑयल के अंदर क्या क्या पाया जाता है, esters of palmitic, oleic and linolenic acid, तीन एसिड पाए जाते हैं, palmitic acid, oleic acid and linoleic acid, किसके अंदर, फिक्स्ड ऑयल के अंदर, ठीक है ना। तो अगर ये याद ना रहे तो कम से कम फिक्स्ड ऑयल तो पक्का लिखो, ठीक है। तो देखो फिर से बच्चों बता रहा हूं मैं, हर किसी बच्चे की अपनी अपनी कैपेसिटी है, अपनी अपनी कैपेसिटी है, तो अपनी कैपेसिटी के हिसाब से पढ़ें, लेकिन उतना जरूर पढ़ें जो बच्चा बहुत कम पढ़ रहा है, ठीक है, दिक्कत वाली बात नहीं, लेकिन उतना जरूर पढ़ लेना है, कितना कि नंबर आए, ठीक है। बहुत ज्यादा डिटेल में उन बच्चों को पढ़ने की जरूरत है, मैं फिर बता रहा हूं मैं, जो लोग आगे और स्टडी करना चाहते हैं, बी फार्म एम फार्म जाना चाहते हैं, जो लोग d pharm के बाद अपने आप को किसी और फील्ड में धकेलना चाह रहे हैं, जैसे कि कोई जॉब करना चाह रहा है, कोई मेडिकल डालना चाह रहा है, तो ठीक है, ओके है, ठीक है, इनमें दो चार चीजें और कम कर दो, हमको पास होना है, ठीक है। तो ध्यान रखना आपका अगला मोटिव क्या है, बहुत ज्यादा आगे पढ़ने का मोटिव है या आपको सिर्फ क्या करना है, अपने मेडिकल लाइसेंस वगैरह चाहिए, या आपको क्या चाहिए, केवल आप कुछ जॉब करना चाहते हैं इसके बाद, ठीक है, उसी के हिसाब से पढ़ाई करें। बहुत ज्यादा, क्योंकि नो डाउट टफ है, बच्चों के वो रहते हैं डाउट के सर इतना ज्यादा कैसे पढ़ें, तो कितना पढ़ना है आपका अपना एम रखो क्या है, आपका टारगेट क्या है फ्यूचर में। d pharm के बाद पढ़ाई आगे कंटिन्यू करनी है तो भाई डिटेल में जाना पड़ेगा, डिटेल स्टडी करनी पड़ेगी। नहीं जाना है तो इसमें से और दो तीन चीजें कम कर लो, ठीक है ना, सिर्फ टू द पॉइंट। कैसे, जो लोग केवल जस्ट पास होना चाहते हैं डी फार्मा के और कुछ नहीं करना चाहते हैं, वो लोग क्या करेंगे, बायोलॉजिकल सोर्स, और ये नाम याद किया, नाम, फैमिली, दो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट याद कर लिए, तीन चार थेरेपेटिक एफिकेसी याद कर ली, खत्म, पास हो जाओगे इतने में बड़े आराम से, है ना। बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो ये चीजें थोड़ी सी समझनी है कि किसको किसका टारगेट क्या है, उसी हिसाब से अपनी आप पढ़ाई भी रखिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है ना। दूसरे से कंपटीशन नहीं है, हाँ कंपटीशन तब है अगर आप किसी चीज के लिए फाइट कर रहे हैं और वो चीज एक ही है, पानी की होड़ लगा रखी है बहुत सारे लोगों ने, तब कंपटीशन हो जाएगा, तब पढ़ना पड़ेगा। क्लियर है? तो परेशान नहीं होना है। ओके, आगे आते हैं, थेरेपेटिक एफिकेसी की बात करें। The हरड़ फ्रूट इज एंटीसेप्टिक है, डायूरेटिक है। क्या होता है डायूरेटिक? जो पेशाब की फ्रीक्वेंसी को बढ़ा देते हैं, एस्ट्रिंजेंट है, कार्डियोटोनिक है, हार्ट के लिए भी अच्छा होता है, ठीक है ना। परगेटिव है, पेट साफ करने वाली दवा, लग्जेटिव है, पॉटी टाइट हो जाए तो उसमें भी काम आती है, ठीक है ना। त्रिफला चूर्ण सब लोग जानते हैं, त्रिफला है ना, जो पेट वेट साफ करने में होता है, उसका एक अच्छा खासा इंग्रेडिएंट है। ओके, किसमें किसमें काम आता है त्रिफला चूर्ण? कॉन्स्टिपेशन में, कोलिक पेन, कोलिक पेन मतलब जो हमारे इंटेस्टाइन वगैरह पेन वगैरह रहता है, किडनी डिसफंक्शन, आई डिजीज हो, एंड सोर थ्रोट, गले में खराश हो तो उसमें भी काम में आता है। Unripe fruit are more purgative, जो अनराइप पका हुआ कच्चा फल होता है वो ज्यादा परगेटिव है। The ripe ones are astringent, जो पक जाते हैं उनकी एस्ट्रिंजिक प्रॉपर्टी ज्यादा बढ़ जाती है। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? अब इसमें नहीं लिखनी पूरी लाइन तो मत लिखो, लकीर के फकीर मत बनो, सीधा लिखो क्या क्या है, एंटीसेप्टिक, डायूरेटिक, एस्ट्रिंजेंट, है ना। It is used for antiseptic, diuretic, astringent, इस तरह से लाइन बना के लिख दो, है ना। मेरा मन था ऐसे, मैंने ऐसे लिख दिया, लकीर का फकीर नहीं बनना है। क्लियर? चलते हैं आगे। नेक्स्ट है हमारे पास ब्लैक कैचू, कुछ लोग कतैचू है ना, इस तरह से पढ़ते हैं, कत्था बोलते हैं, काले कत्था। ये पेड़ सबने देखा होगा, इस तरह से लगा रहता है ना जंगल वंगलों, मतलब ऐसे नॉर्मली उग के उग, उग जाते हैं। ये दिख रहा है ना, ये पिक्चर समझ में आ रही होगी। ओके, बात करें, it is an extract of acacia tree, इसको हम लोग अकेसिया बोलते हैं। Used variously as food additive, खाने में भी डाला जाता है ये, एस्ट्रिंजेंट की तरह भी इस्तेमाल होता है, इसके अंदर टेनिन और डाई भी है, ठीक है ना, अलग अलग तरीके से इसका इस्तेमाल होता है, ठीक है। हमारा मेन टारगेट हम किसके अंदर पढ़ रहे हैं, इसको एस्ट्रिंजेंट के अंदर पढ़ रहे हैं। कौन? Black catechu. Okay, it is extracted from several species of acacia. ये कई सारी अकेसिया की स्पीसीज, अकेसिया एक कॉमन हो गया है ना, जीनस हो गया, उसकी कई सारी स्पीसीज है, प्रजातियां हैं जिसमें से हमको ये मिल जाता है। But specially Senegalia catechu, acacia catechu कहते हैं इसे, by boiling the wood in water and evaporating the resulting brew. क्या करते हैं, लकड़ी काटी, उबाला, उसके बाद पानी पूरा उड़ा दिया, जो बचा हुआ पार्ट रह गया ब्रू है ना, बुरा बुरादा टाइप का, उसको हम लोग इस्तेमाल करते हैं।
It is also known as कच, ये इसके सिनोनिम हो जाएंगे, ब्लैक कच, कशाऊ, कैशू, तारा जपोनिका और Japan earth and also kattha in Hindi, Hindi में इसे कत्था भी कहा जाता है। काथ इन मराठी, कोहर इन Assamese and Bengali and कच्चू या काचू इन मलयालम या मलाय, ठीक है ना। तो इसके ये सारे क्या हो गए, सिनोनिम हो गए। बायोलॉजिकल सोर्स पता चल गया हमें क्या, वुड को काट करके उबाल के इसको तैयार करते हैं, extract from the heartwood. Heartwood जिसको नहीं पता हार्टवुड क्या होती है, है ना, हार्टवुड प्लांट के पार्ट के दो पार्ट होते हैं, स्प्रिंग और ऑटम वाले वुड का चक्कर रहता है इसमें। तो हार्टवुड हम कह सकते हैं तने के अंदर का जो मोटा पार्ट होता है, ठीक है। तो सिंपल वुड लिख सकते हो, wood of acacia catechu of family Leguminosae, किस फैमिली का है ये, लेग्यूमिनेसी। तो इसके तने का, वुड का, हिंदी में लिख लेना, तने का वुड का होता है, ठीक है। फैमिली है अकेसिया कैटेचू एंड फैमिली क्या है लेग्यूमिनेसी, सॉरी नाम क्या है अकेसिया कैटेचू और फैमिली क्या है लेग्यूमिनी, लेग्यूमिनेसी। क्लियर है। केमिकल कंस्टिट्यूएंट की बात करें तो एका कैटेचिन और acacia catechin, catechu tannic acid, catechu red, quercetin और गम, ठीक है। तो सब कैटेचू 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 के नाम से ही सारा इसका है, तो बहुत इजीली ये याद हो जाएगा, ठीक है। थेरापेटिक एफिकेसी, एस्ट्रिंजेंट, डाइजेस्टेंट है ये, ठीक है। एस्ट्रिंजेंट तो है ही, डाइजेस्टिव में भी हेल्प करता है, खांसी में भी काम आता है, एक्सपेक्टोरेंट एंड फॉर डायरिया, हमारे डायरिया में भी इसका इस्तेमाल हो जाता है। क्लियर है, ओके। आगे आते हैं। Then pale catechu, ठीक है ना, पीला कत्था, वो काला था ये पीला है, इसमें येलो, हल्के से येलो रहता है ये, ठीक है ना। इसको हम लोग गैम्बियर और गैम्बीर, ठीक है ना, इसके नाम से भी जानते हैं। एक्सट्रैक्ट डायरेक्ट फ्रॉम द, ये इस बार कहां से, लीव्स, वो किससे था, ब्लैक किससे था, उसके तने से, ये किससे, उसके पत्तों से, ऑफ अनकैरिया गैम्बीर, ये इसका नाम है, बॉटनिकल नेम आ गया इसका ये। It can be used as tanning agent, a brown dye, food additive, food में भी पड़ता है, एंड एज हर्बल मेडिसिन, और दवाई के तौर पे भी इसका इस्तेमाल होता है। सिनोनिम क्या क्या है इसके, गैम्बियर, पेल कैटेचू और कैटेचू सिंपल बोल देते हैं इसको हम लोग। ओके, आगे देखते हैं क्या है इसमें। बायोलॉजिकल सोर्स फिर से पता चल गया हमें कहां से है, प्रोड्यूस फ्रॉम द लीफ, तो ये याद रखो, it is obtain from leaf. इतने तो हिंदी लिख लोगे ना, ड्राइड याद ना रहे, एक्वस याद ना रहे, ऑब्टेन फ्रॉम लीफ इतना लिख दो, ठीक है, ठीक है। तो ये याद करने के तरीके हैं, नंबर पूरे मिलेंगे, ये लिख दोगे और अच्छी बात, नहीं तो लीव्स तो पक्का लिखना, ठीक है। एक्वस एक्सट्रैक्ट है ना, गीला वाला एक्सट्रैक्ट होता है, उसे गीला करके वही सेम तरीके से बनाते हैं हम लोग। एंड यंग ट्विग, ट्विग मतलब टह, जो उसकी टहनियां होती है, तना और टहनियों में अंतर है। ये यंग टहनियां हैं जो ताजा ताजा निकली हुई होती हैं, एक होता है तना मोटा, एक होता है जस्ट तने, है ना। ये देखो ये वाली टहनी की बात हो रही है, बात समझ में आ रही है, इसको कहते हैं ट्विग, ये, ये टहनी है, एक होता है तना, तो ये ट्विग है, ठीक है, लिख लो टहनी, टहनी तना में अंतर पता है ना।
अनकेरिया गैम्बिर जो नाम है इसका, फैमिली क्या है, रुबिएसी है। अब देखो नाम कुछ बच्चों को रुबिएसी, सी सी वर्ड सब में आएगा, सी ए ई, सी ए ई है ना, ये याद रख लो इस तरह से, ए सी, अकेसी, ए सी है ना, प्लांट के लिए लगता है ये, रुबिएसी, ए सी, ये ई ए ई, ई ए ई, ठीक है। Chemical content pale catechu, okay, contain, ये यहां पर इसको हम लोग सही करते हैं, okay, pale catechu contain pseudotannin, catechin, ठीक है ना, फ्लोबेटेनिन, कैचेचुटेनिक एसिड। थोड़ा सा अच्छा, अगर इसके नाम का तुम्हें दिक्कत आती है तो कैसे याद करोगे, बता रहा हूं मैं। ऐसे देखो, पेल कटैचू कंटेन। अब पेल में दिक्कत है, कोई पाले पढ़ लेगा, क्या दिक्कत है, हमको मुद्दा है चीजें याद रहनी चाहिए। पाले कटैचू, ठीक है ना। अब वैसे तो इसको सूडो पढ़ा जाता है, किसी को दिक्कत है पढ़ने में तो इसको पी लगा लो अपना, पिसीडो है ना, पिसियोडो टेनिन कटैचिन, इसको चाइना वाले से चिन से याद रख लो। मुद्दा है हमको चीजें याद रहनी चाहिए, क्लियर है बात। फर्क नहीं पड़ता हम क्या पढ़ रहे हैं, मुद्दा है कि हमें चीज याद रहनी चाहिए और हम एग्जाम में लिख के आ पाए। क्लियर है। अब ठीक है ना, फ्लोबा टेनिन, ये टेनिन देखो जो वर्ड कॉमन है उसे अलग निकाल लो, ये क्या हो गया फ्लो है ना, फो फो फ्लो, कैटेचू टेनिन, रुक रुक के पढ़ना, थोड़ा तोड़ तोड़ के पढ़ना तो जल्दी याद आएगा, ठीक है ना। Catechu red, gambier fluorescein, quercetin, quercetin, ठीक है, indole alkaloid which include gambir tannin and its derivative. तो इस तरीके से नाम याद रखोगे तो जल्दी से याद हो जाएंगे। क्लियर है। थेरेपेटिक एफिकेसी की बात करें तो कहां कहां में काम में आते हैं ये, एस्ट्रिंजेंट है, डायरिया में यूज होता है, used in dyeing and tanning industry में, used for tanning of animal hides. Animal hides का मतलब होता है जो जानवरों की खाल होती है, देखा ना चमड़े को हम लोग जानवर की खाल उतार करके फिर उसे वैसा कर देते हैं, जैसे ये खाल उतरेगी तो महीन सी रहती है, लेकिन हम केमिकली ट्रीट कराकर उसे एक हार्ड में, हार्ड उसमें बदल देते हैं ना, चमड़े के जूते वगैरह बनते हैं, कन्वर्ट इनटू लेदर, उसको फिर किसमें बदल देते हैं, लेदर, चमड़े में बदल देते हैं। क्लियर है। तो यही है एनिमल हाइड, और कुछ नहीं है। एनिमल हाइड मतलब उसकी एनिमल हाइड जिसके अंदर एनिमल छुपता है, तो एनिमल की खाल बोल दी गई है इसको, ठीक है। तो इन सब चीजों में इसका मेनली क्या है, यूज है। ओके, तो ये था हमारे एस्ट्रिंजेंट, ठीक है। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे, देखेंगे कौन सा टॉपिक लेके आते हैं हम लोग, जो बनेगा जल्दी से उसको हम जल्दी से बनाएंगे। और इसको क्या करना है, रिवाइज करना है बहुत आराम से। पहले हमको क्या करने हैं, तीन चीजें याद रखनी है, बायोलॉजिकल सोर्स, केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट और थेरेपेटिक एफिकेसी, ठीक है ना। कम से कम दो दो तीन तीन याद रख लेनी है। और नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, कॉग्नोसी के भी और फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री के भी। ओके, तो क्या करना है, रिवीजन। All the best.